Hello students, next problem stoichiometry में आपके सामने मैं यहाँ पर हूँ। इस प्रॉब्लम में गिवन है mass of a molecule of water, मतलब एक जो मॉलिक्यूल है वाटर का उसका मास कितना है। तो देखिए यहाँ पे फिर वही गुरु मंत्र, तो अगर हम यहाँ पे वन मोल मॉलिक्यूल वाटर का लेते तो ये 18 ग्राम होता, जो ग्राम मॉलिक्यूलर मास भी है ऑब्वियसली 6.02 इंटू टेन की पावर 23 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर के इक्वल है। ओके, 18 ग्राम को वी कैन राइट 18 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री किलोग्राम, क्योंकि जो भी मुझे ऑप्शंस गिवन है वो सब किलोग्राम में गिवन है। तो अब मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ बिकॉज 6.02 इंटू टेन की power 23 molecules of water has way, इनका जो वेट है वो 18 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री किलोग्राम है। तो देयरफॉर अगर मैं वन मॉलिक्यूल वाटर लूँगा तो ऑब्वियसली इनका जो वेट होगा तो वो यहाँ पर आप बहुत इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, 18 इंटू टेन की power minus three divide by six point zero two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। ये देखिए, तो जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो ये 2.99 मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स किलोग्राम आ जाएगा स्टूडेंट्स। और ऑब्वियसली ये जो आंसर है टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स के रेस्पेक्ट में हमको फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा है थ्री इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स, तो इसलिए ए इज करेक्ट आंसर। तो हमको सबसे पहले प्रॉब्लम को बहुत ढंग से समझ लेना है कि किस टाइप का हमसे प्रॉब्लम पूछ रहा है, डेटा पूछ रहा है और कौन सा डेटा गिवन है। उसके अकॉर्डिंग हम मोल में हमेशा दो से तीन स्टेप्स के अंदर ही सारी प्रॉब्लम्स को कंप्लीट कर सकते हैं। Okay, thank you.